नमस्कार, मैं हूं देबांजलि मोइत्रा। हमारा देश इस वक्त बहुत ही बड़े संकट से जूझ रहा है। ये संकट इतना गंभीर है कि PM Modi ने इसे द्वितीय विश्व युद्ध से भी खतरनाक बताया। जी हां, हम बात कर रहे हैं दुनिया भर में दस हजार से भी ज्यादा लोगों को मौत की नींद सुला चुका कोरोना वायरस की। भारत में भी ये आंकड़ा ना बढ़े, इसके लिए Modi सरकार ने भी कई सख्त फैसले लिए हैं। तो वहीं आम पब्लिक भी Mask और Sanitiser का इस्तेमाल कर खुद को बचाने की हर संभव कोशिश कर रही है। Mask और Sanitiser की बढ़ती मांग की वजह से ही तमाम दुकानदार भी अधिक कीमत वसूलने लगे। जब देश मुश्किल दौर से गुजर रहा है तो ऐसे समय में भी दुकानदार Mask और Sanitiser के नाम पर कमाई करने में जुटे हुए हैं। ऐसे ही लोगों पर लगाम लगाने के लिए Modi सरकार ने बड़ा फैसला लिया। केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री Ram Vilas Paswan ने Mask और Sanitiser की कीमत तय कर दी है। एक ट्वीट में Ram Vilas Paswan ने कहा कि कोरोना वायरस के फैलने के बाद से बाजार में विभिन्न फेस Mask, इसके निर्माण में लगने वाली सामग्री और हैंड Sanitiser की कीमतों में बेतहाशा वृद्धि देखी गई है। सरकार ने इसे गंभीरता से लेते हुए इनकी कीमतें तय कर दी। आवश्यक वस्तु अधिनियम के तहत दो और तीन प्लाई Mask में इस्तेमाल होने वाले फैब्रिक की कीमत वही रहेगी जो बारह फरवरी दो हज़ार बीस को थी। दो प्लाई Mask की खुदरा कीमत आठ रुपए प्रति Mask और तीन प्लाई की कीमत दस रुपए प्रति Mask से अधिक नहीं होगी। हैंड Sanitiser की दो सौ एम एल की बोतल की खुदरा कीमत सौ रुपए से अधिक नहीं होगी। अन्य आकार की बोतलों की कीमत भी इसी अनुपात में रहेंगी। ये कीमतें तीस जून दो हज़ार बीस तक पूरे देश में लागू रहेंगी। सरकार ने Mask और Sanitiser की कीमत तय कर दी है, यानी अब कोई भी दुकानदार इन तय कीमतों से ज्यादा नहीं वसूल सकता। अगर वो ऐसा करता है तो सरकार उनके खिलाफ उचित कदम उठा सकती है। बता दें, कोरोना वायरस से दुनिया भर में अब तक ग्यारह हजार से अधिक लोगों की मौत हो चुकी है और इस वायरस ने भारत में पांच लोगों की जान ले ली। देश में अब तक कोरोना वायरस के संक्रमण के दो सौ पचास से भी ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं।
प्रत्येक देशवासी से एक और समर्थन मांग रहा हूं। ये है जनता कर्फ्यू। जनता कर्फ्यू यानी जनता के लिए, जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू।
इस रविवार यानी दो दिन के बाद बाईस मार्च को, बाईस मार्च रविवार को सुबह सात बजे से रात नौ बजे तक सभी देशवासियों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है। इस जनता कर्फ्यू के दरमियान कोई भी नागरिक घरों से बाहर न निकले, न सड़क पे जाए, न मोहल्ले में या सोसाइटी में इकट्ठे हो, अपने घरों में ही रहें। हां, जो आवश्यक सेवाओं से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा, क्योंकि उनका बहुत बड़ा दायित्व होता है। लेकिन एक नागरिक के नाते न हम जाए और हम देखने के लिए भी न जाएं। साथियों, बाईस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसंयम, देश हित में कर्तव्य पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीक होगा। बाईस मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता, इसके अनुभव हमें आने वाली चुनौतियों के लिए भी तैयार करेंगे। मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आग्रह करूंगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नेतृत्व करें। हमारे देश में कई संगठन हैं, एन सी सी है, एन एस एस है, कई युवा संगठन हैं, सिविल सोसाइटी है, खेलकूद के संगठन हैं, कई प्रकार के संगठन हैं, धार्मिक संगठन है, सामाजिक संगठन है, सब कोई। सबसे मैं अनुरोध करूंगा कि अभी से लेकर रविवार तक इस जनता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुंचाएं, लोगों को जागरूक करें। आप ये भी कर सकते हैं, हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के संबंध में नागरिक को करने वाले काम, जनता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं, उनको बताएं। मेरे प्यारे देशवासियों, ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार से हमारे लिए, भारत के लिए एक कसौटी की तरह होगा। ये कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के खिलाफ लड़ाई के लिए भारत कितना तैयार है, ये देखने और परखने का भी समय है।